नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। सऊदी अरब में अरामको के तेल संयंत्र पर शनिवार को हुए भीषण हमले के चलते भारत में पेट्रोल और डीजल के दामों में बड़ी वृद्धि होने की संभावना जताई जा रही है। हालांकि पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कहा है कि सऊदी अरब का कच्चा तेल उत्पादन घटने से भारत की आपूर्ति पर कोई असर नहीं पड़ेगा, लेकिन माना जा रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में जिस तरह कच्चे तेल के दाम में उछाल आ रहा है उसका असर भारत पर भी पड़ेगा और अगर ऐसा हुआ तो पेट्रोल और डीजल के दामों में पांच से छह रुपए तक की वृद्धि हो सकती है। भारत में पेट्रोलियम कीमतें चूंकि बाजार तय करता है तो कीमतों में वृद्धि की शुरुआत हो भी चुकी है। देखा जाए तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल के दामों में उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे के खाड़ी युद्ध के बाद का सबसे बड़ा उछाल आया है। अगर हालात नहीं सुधरे तो इसका असर भारतीय अर्थव्यवस्था पर भी पड़ सकता है। अर्थव्यवस्था के हालात सुधारने के लिए इन दिनों सरकारी प्रयास काफी तेजी से चल रहे हैं, लेकिन ये तेल सारा खेल बिगाड़ भी सकता है। दरअसल सऊदी अरब के अरामको तेल संयंत्र से आपूर्ति सामान्य होने में कई हफ्तों का समय लगने की संभावना है और चूंकि इस हमले के चलते वैश्विक सप्लाई पर करीबन पांच फीसदी असर पड़ा है, ऐसे में कच्चे तेल की कीमतें लगातार बढ़ती जा रही हैं। उल्लेखनीय है कि भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा तेल उपभोक्ता देश है, जबकि सऊदी अरब भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्ति करता है। अब जो देश सबसे ज्यादा तेल आयात करते हैं वहां तेल कीमतों को नियंत्रित रखने की चुनौती बढ़ गई है। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने तो तेल कीमतों को अपने देश में नियंत्रित रखने के लिए स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व यानी SPR से तेल के इस्तेमाल को अपनी मंजूरी प्रदान कर दी है। स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व दुनिया में कच्चे तेल का सबसे बड़ा भंडार है। अब बात करते हैं कि यह हमला क्यों हुआ, किसने किया और कैसे किया और अभी माहौल क्या है। तेल कंपनी अरामको के दो संयंत्रों पर हुए drone हमले के बाद खाड़ी देशों में जबरदस्त तनाव का माहौल बना हुआ है। हालांकि हूती विद्रोहियों ने इस हमले की जिम्मेदारी ले ली है, लेकिन सऊदी अरब और iran के बीच तनाव उच्च स्तर तक पहुंच चुका है। हूती विद्रोहियों का दावा है कि उन्होंने yemen की जमीन से दस drone अरामको तेल संयंत्र पर हमले के लिए भेजे थे, लेकिन अब अमेरिका के एक नए दावे से इस मामले में आ गया है नया मोड़। जहां अमेरिका ने कुछ सैटेलाइट तस्वीरें जारी कर कहा है कि जिन तेल संयंत्रों पर हमला हुआ है वह सभी उत्तर पश्चिम में स्थित है और इन पर yemen से निशाना लगाना कठिन है। अमेरिकी अधिकारियों के हवाले से कहा जा रहा है कि यह हमला iraq या iran की जमीन से हुआ है। सीएनएन ने भी दावा किया है कि हमले में सऊदी अरब के जिन उन्नीस केंद्रों को नुकसान पहुंचा है वह सिर्फ दस ड्रोनों की बदौलत नहीं किया जा सकता। मामले में एक और मोड़ आया है, वह यह है कि yemen में लड़ रहे सऊदी अरब के नेतृत्व वाले सैन्य गठबंधन ने कहा है कि तेल संयंत्रों पर हुए हमले में इस्तेमाल किए गए हथियार चिर प्रतिद्वंदी iran से आए थे। गौरतलब है कि yemen में सऊदी अरब नीत सैन्य गठबंधन पांच साल से चल रहे संघर्ष में फंसा हुआ है।
जहां तक घटना का सवाल है तो सऊदी अरब में तेल की दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी के दो संयंत्रों पर शनिवार को drone से हमले किए गए। यह हमला ऐसे समय में किया गया जब यह कंपनी शेयर बाजार में सूचीबद्ध होने को लेकर तैयारी कर रही है। पूर्वी सऊदी अरब में अरामको के दो बड़े संयंत्रों अबकैक और खुरैस पर हम, हुए हमलों के बाद आसमान में धुएं के गुबार उठने लगे। iran के साथ चल रहे क्षेत्रीय तनाव के बीच यह हमला हुआ। इन हमलों से पता चलता है कि iran से जुड़े हूती विद्रोही सऊदी अरब में तेल प्रतिष्ठानों के लिए कैसे गंभीर खतरा बन गए हैं। सऊदी अरब दुनिया में कच्चे तेल का सबसे बड़ा निर्यातक है। हाल के महीनों में देखें तो हूती विद्रोहियों ने सीमा पार सऊदी अरब के अड्डों और सैन्य अन्य प्रतिष्ठानों को निशाना बनाते हुए मिसाइल और drone हमले तेज कर दिए हैं, जिसे वह yemen में विद्रोहियों के कब्जे वाले इलाकों में सऊदी अरब के नेतृत्व में लंबे समय से की जा रही बमबारी का बदला बताते हैं। अरामको के धहरान मुख्यालय से 60 किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में स्थित अबकैक संयंत्र कंपनी के सबसे बड़े तेल प्रसंस्करण संयंत्र का गढ़ है। पहले भी आतंकवादी इसे निशाना बनाते रहे हैं। अलकायदा के आत्मघाती विस्फोटकों ने फरवरी 2006 में इस तेल कंपनी पर हमला करने की कोशिश की थी, लेकिन वे नाकाम रहे थे। दहरान से 250 किलोमीटर दूर स्थित खुरैस अरामको का प्रमुख oil फील्ड है। अमेरिका और सऊदी अरब खाड़ी में टैंकरों पर हमले के लिए iran को भी जिम्मेदार ठहराते रहे हैं। अमेरिका का मुख्य सहयोगी सऊदी अरब लगातार iran पर हूती विद्रोहियों को हथियार मुहैया कराने का आरोप लगाता आया है। वहीं iran इन आरोपों से इनकार करता रहा है। हमले के बाद देखें तो सऊदी अरब के ऊर्जा मंत्री शहजादा अब्दुल अजीज ने बताया कि अरामको कंपनी के दो संयंत्रों में उत्पादन का काम अस्थायी तौर पर रोक दिया गया है। हमले के बाद कंपनी का कम से कम आधा उत्पादन प्रभावित हुआ है। वहीं सरकारी तेल कंपनी अरामको ने एक बयान में कहा, इन हमलों के कारण प्रतिदिन सत्तावन लाख बैरल कच्चे तेल का उत्पादन बंद रहेगा। yemen में iran समर्थक हूती विद्रोहियों ने भले drone हमलों की जिम्मेदारी ले ली, लेकिन अमेरिका ने हमले के लिए सबसे पहला नाम iran का ही लिया। अमेरिका के विदेश मंत्री माइक पोम्पियो ने इन हमलों के लिए बिना कोई साक्ष्य दिए सीधे iran को जिम्मेदार ठहरा दिया। यही नहीं, अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने चेतावनी दी कि सऊदी अरब की तेल कंपनी पर किए गए drone हमले का जवाब देने के लिए उनका देश पूरी तरह से तैयार है। अपने ट्वीट में हालांकि राष्ट्रपति ट्रंप ने iran पर सीधे सीधे आरोप नहीं लगाया, लेकिन कहा कि हमले के लिए जो भी जिम्मेदार है उसका पता लगते ही उनका प्रशासन उसके खिलाफ सैन्य कार्रवाई कर सकता है। अब ट्रंप के ट्वीट से सैन्य कार्रवाई की आशंका बढ़ गई है और इस कारण पहले से ही तनावपूर्ण चल रहे संबंधों में और खिंचाव आ गया है। तनाव के माहौल को भांपते हुए चीन iran के समर्थन में आ खड़ा हुआ है और बीजिंग ने साफ कहा है कि किसी जांच में निष्कर्ष पर पहुंचे बगैर इन हमलों के लिए iran को जिम्मेदार ठहराना उचित नहीं है।
इस्लामी सहयोग संगठन यानी ओआईसी के विदेश मंत्रियों ने सऊदी अरब के तेल संयंत्रों पर हुए drone हमले की निंदा की, लेकिन अपने सदस्य iran को लेकर अमेरिकी रुख पर कोई टिप्पणी करने से परहेज किया। खुद iran ने अमेरिका के सभी आरोपों का खंडन करते हुए कहा है कि वह सऊदी अरब के तेल संयंत्रों पर हुए हमले के मामले में उसके साथ है। साथ ही iran ने यह भी कहा है कि अमेरिका इस इस्लामी गणराज्य के खिलाफ जवाबी कार्रवाई करने के लिए कोई बहाना ढूंढ रहा है। iran जहां आरोपों को निराधार बता रहा है, वहीं उसने अपने खिलाफ संभावित कार्रवाई का जवाब देने की तैयारी भी शुरू कर दी है। इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड कोर की हवाई शाखा के कमांडर ने कहा है कि iran की मिसाइलें 2000 किलोमीटर की दूरी तक अमेरिकी ठिकानों और जहाजों को निशाना बना सकती हैं। iran की तस्नीम संवाद समिति ने ब्रिगेडियर जनरल अमीर अली हाजिज़ादेह के हवाले से कहा, हमने एक पूर्ण युद्ध के लिए हमेशा से खुद को तैयार रखा है। दरअसल iran और अमेरिका के बीच पिछले साल मई से तनाव बढ़ा हुआ है, जब अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने 2015 में हुए एक सौदे से अमेरिका को बाहर कर लिया था। इस सौदे के तहत iran के परमाणु कार्यक्रम को नियंत्रित करने के बदले उस पर लगे कुछ प्रतिबंधों में कुछ ढील देने का वादा किया गया था। सौदे से बाहर होने के बाद से अमेरिका ने अधिकतम दबाव बनाने के अपने अभियान के तहत iran पर बेहद सख्त प्रतिबंध लगाए हैं और इस्लामी गणराज्य ने इसका जवाब देने के लिए परमाणु समझौते के प्रति अपनी प्रतिबद्धताएं कम की हैं। इन धुर विरोधियों यानी अमेरिका और iran के बीच जून में, इस साल जून में युद्ध होने की स्थिति पैदा हो गई थी, जब iran ने एक अमेरिकी drone विमान को मार गिराया था और ट्रंप ने जवाबी हमले करने का आदेश दे दिया था। हालांकि अंतिम क्षण में उन्होंने इसे रोक लिया था। मामला जल्द ठंडा पड़ जाएगा, इसके आसार कम ही नजर आ रहे हैं, क्योंकि yemen के हुती विद्रोहियों ने सऊदी अरब पर और हमले करने की धमकी दी है और विदेशियों से कहा है कि वे वहां से दूर रहें। हुती सैन्य प्रवक्ता ब्रिगेडियर याह्या सारी ने एक बयान में कहा है कि हम सऊदी प्रशासन को बताना चाहते हैं कि अगर हम चाहें तो हमारे लंबे हाथ किसी भी जगह पर और किसी भी समय पहुंच सकते हैं। जहां तक iraq की बात है तो उसने भी अमेरिका को स्पष्ट कर दिया है कि यह हमला उसकी जमीन से हुआ नहीं।